प्रिय मित्रों, CMPC YouTube channel पर एक बार फिर से आपका स्वागत, अभिनंदन। मैं आपके लिए एक बार फिर से आज कुछ नया कंटेंट लेकर के हाजिर हूँ और आज का जो कंटेंट है ये RPSC 1st grade और 2nd grade mathematics का जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंस रखता है। आज का टॉपिक बिल्कुल अलग है और आज मैं इसको नए सिरे से स्टार्ट कर रहा हूं, तो आप इसको ज़रूर देखें। आज का टॉपिक जो है वो Numerical Analysis यानी संख्यात्मक विश्लेषण। मैं इसके अंदर जो मेन मेन फॉर्मूले हैं मैं उन फॉर्मूलों को इसके अंदर आज लूँगा और इसके अंदर इन फॉर्मूलों को मैं जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगी उनको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करूँगा। पूरा डिराइव करने की आपको ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके पहले मैं ये जो क्योंकि टॉपिक नया है तो आपका जो 2nd grade का जो सिलेबस है उस 2nd grade के सिलेबस में और 1st grade के सिलेबस में दोनों में क्या डिफरेंस है वो बताना चाहूँगा। तो पहले मैं आपके पास सिलेबस रख रहा हूँ जो मैं 2nd grade का है। ये, ये देखिए आपके पास में Numerical Analysis and Difference Equation. तो मैं इसके अंदर हमारे पास ये थोड़ा बड़ा कंटेंट है और इसके अंदर इतनी डिटेल चीज़ें दे रखी है कि हमें क्या पढ़ना और क्या छोड़ना ये पता नहीं चलता। तो मैं आज के लिए आपके पास ऐसी बेसिक चीज़ें ही लूँगा जो इसके लिए आपके अंदर पढ़नी है और ज़रूरी है। तो ये देखिए, difference operator, factorial notation, differences of polynomials, Newton's formulae for forward और backward interpolation, divided differences, ये चीज़ें जो है मैं आज इसके अंदर ले रहा हूँ जो बिल्कुल बेसिकली आपको जाननी चाहिए। अच्छा, जो 1st grade का एग्ज़ाम दे रहे हैं मैथ्स का, वो लोग भी देखें कि ये जो टॉपिक है पूरा यूं का यूं आपके उसके अंदर सिलेबस में है, इसलिए आपको इसको भी देख लेना चाहिए। ये देखिए आज का जो कंटेंट है और इस कंटेंट को मैं स्टार्ट करूं उसके पहले मैं एक बार कहना चाहूँगा कि आज का अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें और जो CMPC channel है अपना, आपका अपना चैनल है, आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने साथियों को भी बताएं ताकि वो भी इसको सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप दूसरों को भी शेयर करें ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो। देखिए Numerical Analysis के अंदर पहला जो पार्ट है आपका वो है ऑपरेटर्स यानी कि, अ, सँकारक। इसके अंदर सबसे पहले आता है तत्समक सँकारक यानी आइडेंटिटी ऑपरेटर, जिसको अपन आई से डिनोट करेंगे और I F x equal to F x होगा। जिस तरीके से तत्समक फलन में लिखते हैं अपन F x equal to x, वैसे ही I F x equal to upon F x ही लिखेंगे। एक बात ध्यान रखें, ये जो ऑपरेटर है इस ऑपरेटर के साथ में अगर एफ एक्स नहीं है तो इस आई का कोई अर्थ नहीं है। तो ये आपका तत्समक सँकारक हुआ, ज़्यादा इसके अंदर कुछ भी नहीं। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, अब नई चीज़ें शुरू हो रही है, shift या डिस्प्लेसमेंट ऑपरेटर जिसको अपन ई से डिनोट करेंगे। और मैंने तीन चीज़ें ले रखी इसके अंदर, थोड़ा सीक्वेंस बढ़ा दिया, इसको जनरलाइज कर रखा है। E F x equal to होता है एफ एक्स प्लस एच, यानी ई हटते ही आपके एक्स के अंदर एच जुड़ जाएगा। एच जो है वो आपका प्रथम अंतर है, ठीक है ना, एच जो है वो अंतर है दो डिजिट्स के बीच में। फिर अगर ई स्क्वायर एफ एक्स आए तो कुछ नहीं करना, आपको F x plus two H कर देना। अगर यहाँ ई थ्री एच ब थ्री बने, ई थ्री एफ एक्स, तो आपको F x plus three H कर देना है। और इसको जनरलाइज करें तो या ई पावर अगर एन एफ एक्स करें तो कुछ नहीं, आपको F x plus N H कर देना है। ये आपके ई कहलाता है आपके विस्थापन सँकारक या डिस्प्लेसमेंट ऑपरेटर। ये इसका एक सिस्टम आपको याद रखना है। आई के बाद में मैंने ई लिया है तो ई को कैसे आपको एक्सपेंड करना है, ई हटते ही क्या होगा इसके अंदर, एक्स के साथ में क्या चीज़ चेंज होगी, वो आपको इसको ध्यान में रखना है। अब इसी के अंदर दूसरा जो पार्ट आता है नंबर थर्ड पे, इनवर्स ऑपरेटर यानी कि प्रतिलोम सँकारक ऑफ ई है ना, ई का, तो उसको अपन ई इनवर्स से लिखेंगे। और E inverse F x, E minus two F x और E minus N F x, तीनों को ठीक से ऑब्जर्व कर लें, कोई फर्क नहीं है। माइनस है तो यहाँ एक्स प्लस एच की जगह माइनस एच हो जाएगा, माइनस टू है तो एक्स माइनस टू एच हो जाएगा, और माइनस एन का मतलब एक्स माइनस एन एच हो जाएगा। कोई मुश्किल काम नहीं। यानी कि जैसे मैंने एग्जांपल दे रखा है, ये कह रहा कि evaluate E three x sine x, तो सीधी सीधी बात है, जो अपन ने थ्री किया था, यहाँ आपने जो टू किया था, तो x को x प्लस टू एच लिखा। अगर थ्री है तो x की जगह अपन x को, यानी x को x प्लस थ्री एच से रिप्लेस कर देंगे। तो देखो ये कर रखा है E cube x sine x equal to x plus three h sine x plus three h हो जाएगा। यहाँ पर भी आपके मैंने थ्री नहीं लिखा है तो ये आप थ्री कर लें, ठीक है। ऐसे ही सेकेंड और दिया, जैसे ई स्क्वायर एक्स क्यूब, अगर एच वन हो तो x plus two h whole cube हो जाएगा पहले तो, और एच की जगह अगर आप वन पुट करें तो ये x plus two whole cube हो जाएगा। ये अपने विस्थापन सँकारक ई को प्रेजेंट करने का तरीका है जो बिल्कुल सिंपल है, आपको समझ में आ रहा होगा। आ रहा है ना?
यानी अभी तक तीन चीजें हो गई है, आई, ठीक है, तत्समक सँकारक, और दूसरा विस्थापन सँकारक, और तीसरा इनवर्स वाला है ना, E minus E minus two E minus N. ये हमारे तीन चीजें हुई है अभी तक में। अब देखिए अगला टॉपिक आ रहा है द Forward operators, यानी कि जो सीधा त्रिभुज कह सकते हो, इसको अपन डेल्टा भी बोलते हैं, लेकिन इसको अपन Forward ऑपरेटर ही बोलेंगे, अग्रांतर सँकारक या Forward operator. Forward operator of F x equal to F x plus H minus F x. देख लीजिए जो पहले वाला जो Difference था, अगर ई होता है तो आप इसको क्या लिखेंगे, इसको ई एफ एक्स लिखेंगे एक तरह से, है ना। तो आपके ये माइनस एफ एक्स और करना इसके अंदर, अगर ये स्क्वायर लगता है Forward ऑपरेटर के, तो यहाँ इन दोनों जगह पर एक बार और Forward ऑपरेटर को प्रेजेंट करना होगा, और इसको, इस ऑपरेटर को हटाने के लिए फिर से अपन F x plus H minus F x वाला सिस्टम करेंगे। देख लीजिए ये, इससे हमारे फाइनली ये Forward ऑपरेटर का सेकेंड जो पार्ट है, सेकेंड कह सकते हैं इसको, सेकेंड डिग्री, तो वो F x plus two H minus two F x plus H plus F x बन जाएगा। यानी कि फाइनली अगर इसकी जगह पावर एन कर दें तो N Forward operator N F x equal to Forward operator N minus one, यहाँ पर भी एन माइनस वन, बाकी एफ एक्स प्लस एच और F x as it is रहा है, कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, जो यहाँ होता है उससे एक कम हो जाता है। अब यहाँ आपको क्या याद रखना, आपको ये याद रखना और ये याद रखना है, इससे ये आगे वाला अपने आप आ जाएगा। और ख़ास तौर से जो क्वेश्चन जो पूछा जाएगा वो यहाँ से इस तरीके से डायरेक्ट पूछ रहा है वो। और यहाँ Forward ऑपरेटर अगर ज़ीरो लिखा है तो इसकी वैल्यू हमेशा वन होगी, न कि एफ एक्स। ध्यान देना, ये कुछ चीज़ें इसके अंदर जो ध्यान रखने वाली बातें हैं वो आपको ठीक से समझ लेनी और इसको याद भी कर लेनी है। देखिए, आपको अगर अच्छा लग रहा हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। ये जो कंटेंट है आपके लिए, मैंने उतना ही कंटेंट लिया है। मुझे मालूम है कि आपके जो एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ रहा है और इस एग्ज़ाम के लिए को लेकर आप चिंतित हैं कि कंटेंट इतना सारा है और हम क्या पढ़ें ना क्या छोड़ें। मैं इस वीडियो के माध्यम से, यानी अभी तक जो भी मैंने लेक्चर आप तक CMPC चैनल से, आपके अपने चैनल से मैंने जो लेक्चर पहुंचाए हैं, मैंने उसमें उतना ही कंटेंट दिया है जितना आपको पढ़ना है। तो आप इस बात का ध्यान रखें, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो कंटेंट मैं दे रहा हूँ उसको आप ठीक से स्टडी करें ताकि आप अपने लक्ष्य तक पहुँच सकें।
देखिए, यह मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, forward operator of log x. तो कुछ नहीं करना है, आपको f x plus h minus f x करना है। तो ये log m upon n कर दिया और ये log one plus h upon x, ये आंसर इसका। तो ये आपके Forward ऑपरेटर का सिस्टम याद रखना है कि इसमें क्या करना होगा। अब चलते हैं अपन अगला जो टॉपिक है पांचवा, the Backward operator, ठीक है, पश्चांतर सँकारक और ये उल्टा त्रिभुज की तरह। तो आप इसको ठीक से एक बार देखना तो ये क्या लग रहा है, ये पहले Forward से किस तरीके से डिफर, डिफर है, आप देख लो। पहली बात तो उल्टा कर दिया इसको, क्योंकि त्रिभुज भी तो हमारा उल्टा हो गया है। तो f x minus f x plus h की जगह एफ एक्स माइनस एच कर दिया है, ये इसके अंदर आपका Difference है। अब मैंने इसमें ज़्यादा आगे डिटेल नहीं लेकर के डायरेक्ट मैंने यहाँ पर एंथ ले लिया, एंथ सँकारक ले लिया है। तो उल्टा कहो या Backward ऑपरेटर कहो, एंथ पार्ट में एफ एक्स इक्वल टू जो चीज़ उसके अंदर थी n minus one n minus one, वैसे ही आपके Backward के अंदर भी है। फर्क ये कि इसमें f x minus f x minus h कर दिया है, एक तो ये उल्टा हो गया है और माइनस हो गया है। सीधी सीधी बात। यहाँ मैंने एक एग्जाम्पल भी ले रखा है, Backward operator of x square plus two x. तो Backward operator of x square plus two x equal to हमारा क्या बनता है, एफ एक्स, तो ये एफ एक्स लिखा, x square plus two x, फिर ये माइनस, तो ये माइनस, फिर एफ एक्स माइनस एच, तो ये एक्स की जगह मैंने माइनस कर दिया, एक्स स्क्वायर था, ठीक है, एक्स स्क्वायर, तो इसको मैंने एक्स माइनस एच का whole square plus two into x minus h, और इसको सोल्व किया तो two h x plus two h minus h square. ये आपके Backward ऑपरेटर का सिस्टम है जो मैंने एक सिंपली यहाँ बता दिया, आप आराम से इसको कर सकते हो। देखिए ये आपका Forward और Backward ऑपरेटर का सिस्टम है, आप बिल्कुल इसको जनरली इतना ही याद रख लें, ज़्यादा लंबा चौड़ा आपको इसके अंदर कुछ नहीं करना है। देखिए अपन लेते हैं सँकारकों में परस्पर संबंध, मतलब ई Forward Backward और आ, अपने तत्समक जो सँकारक है, इन तीन चारों में क्या relation है। तो सबसे पहले आप देखिए E I plus Forward operator के इक्वल हो जाएगा। अब कैसे होता है ये, वो आप देख सकते हैं। आपको मालूम है कि जैसे अगर आप इसको ये करके और इसका एफ एक्स लिखें तो आपको मालूम है कि ये क्या होता है, f x plus h minus f x होता है, ये आपको पता है। तो ये अगर आप इसको ऐसे लिखें तो ये एफ एक्स प्लस एच क्या है, ये वास्तव में ई एफ एक्स है, और ये आपके क्या है, एक तरह से आई, क्योंकि इसको कर सकते हो आप, क्योंकि I F X equal to F X होता है। तो आप देखो कि ये क्या बना, this equal to E minus I, या फिर अपन कह सकते हैं E equal to this plus I, जो आपके ये रिलेशन है। तो ये ऐसे आपको डायरेक्ट रिलेशन थोड़ा इसको, इसको अगर आप समझ लेते हैं तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से इसको कर सकोगे। ऐसे ही दूसरा वाला जो कह रहा है आपका, इधर तो देखो shift ऑपरेटर है ना, विस्थापन सँकारक, और या Forward. अगर ये जो इस तरीके से लिया जाए तो हम इनको आगे पीछे कर सकते हैं, दोनों एक ही बात है। फिर तीसरा आता है shift ऑपरेटर, अ, इंटू फिर अपने Forward है ना, दोनों ही। तो ये इसको आप, आप आगे पीछे करोगे तो ये दोनों वापस फाइनली किसके इक्वल होंगे, आपके Forward ऑपरेटर के इक्वल हो जाएँगे। तो ये अभी आप, आप इसी तरीके से इनको आप इनकी वैल्यू पुट करके और आप समझ सकते हो। फिर आता है डी वाला, फो, ये जो Backward है, देखो देखना ये दोनों Backward है, ध्यान रखना है ना। सी वाले में दोनों का ई के साथ में अगर Backward किया जाए और Backward साथ में अगर ई लिया जाए तो हमारा ये Forward बन जाएगा, ठीक है, कोई विशेष बात नहीं। फिर इसके अंदर ये जो अपने backward operator equal to forward operator with E minus है ना, प्रतिलोम सँकारक, आप इसको भी प्रूव कर सकते हैं। ये इसके कुछ प्रॉपर्टीज है, तो थोड़ा सा आपको इनको इनकी डेफिनेशन के बेस पे आप इसको इक्वल कर सकते हो, आ, ये ताकि आपको अलग से इसको याद नहीं रखना पड़ेगा। फिर आता है Backward ऑपरेटर इक्वल टू आपका क्या है, इन अपने एक तो ये ई का इनवर्स और ये क्या है तत्समक है ना, तो तत्समक माइनस ई माइनस या ई इनवर्स हो जाएगा। तो ये भी आप याद रख सकते हो। एक जनरल जो है इसके अंदर आप इनको अगर याद रख लोगे तो इजी रहेगा। वैसे इन सभी की वैल्यू आपको पता है और इसलिए अगर आप इनको प्रूव भी करना चाहें, क्योंकि वहाँ आएगा तो क्या आएगा कि चार ऑप्शन दे दिए या ये चार ऑप्शन दे दिए, अब इनमें से कौन सा एक रॉन्ग है, ठीक है, तो आप उनमें से इनकी वैल्यू पुट करके देख लेना, वो इक्वल आ जाएँगे तो ठीक, जिसमें नहीं आ रहा है वो रॉन्ग हो जाएगा, सीधी सी बात। ऐसे ही एफ वाला forward minus backward equal to forward backward, साथ में अपन इसको कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो अपन इसको प्रूव भी कर सकते हैं। देखिए एक जैसे मैं कर देता हूँ, मैं पहले इस साइड से ले लेता हूँ और ये क्या है, Forward और Backward. मैं इसको Forward को इधर रख लेता हूँ और अब इसको ये आप जानते हो अपना Backward है, तो ये क्या बनेगा आपके F X minus F X minus H. ठीक है, मैं इसको अंदर ले लेता हूँ इस तरीके से, एफ एक्स माइनस और एफ एक्स माइनस एच। ये क्या हो जाएगा आपको पता ही है, ये बन जाएगा आपके F X plus H minus F X. ठीक है, और ये वाला क्या बनेगा, देखो थोड़ा ध्यान देना है ना, ये उल्टा हो जाएगा, जैसे ही इसको हटाएंगे तो आपके ये क्या बन जाएगा एफ एक्स है ना, जो माइनस बनेगा ना तो उस हिसाब से, और ये बन जाएगा आपके एफ एक्स माइनस एच। अगर इसको आप थोड़ा देखें, सही करें तो क्या बनेगा, आप ब्रेक हटा ले ब्रैकेट इसके अंदर, तो ये क्या बन गया आपके, आ, इसको आप अंदर ले लें, ये पूरा क्या बन गया आपके Forward, तो ये Forward एफ एक्स माइनस और ये आपके क्या बन गया Backward एफ एक्स, और इससे आप क्या लिखोगे this minus this and F X. देखिए ये कि ये तो बात थी अपनी, इससे अपन ये ले आए तो कोई विशेष बात नहीं, आराम से आप समझ सकते हो इसको। तो ये आप किसी को भी इस तरीके से आप प्रूव कर सकते हो, प्रूव करने में कोई दिक्कत नहीं है। जी वाले में तत्समक प्लस Forward इंटू तत्समक माइनस Backward, तो ये किसके इक्वल होगा, तत्समक के इक्वल हो जाएगा। ऐसी एच अगला वाला, तो E equal to E power, ये ई ऑपरेटर ध्यान रखना, और ये ई पावर है, H D equal to I plus forward operator. अच्छा यहाँ डी और आ गया तो डी हमारा जो पुराना वाला सिस्टम वही रहेगा, डी अपॉन डी एक्स। ये आपके इसके अंदर कुछ जो रिलेशनशिप है आपस में इन ऑपरेटर्स की, ये आपको इसके अंदर याद रखनी है ताकि आपका इसमें से क्वेश्चन पूछा जाए तो आप सही कर सको। अगला जो टॉपिक है आपका वो आ रहा है न्यूटन ग्रिगोरी फॉर्मूला। देखिए इसके अंदर आपको ज़्यादा देख करके डरने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा अपन खाली बेसिक बेसिक ही ले रहे हैं। फलन के किसी मान को, फलन के किसी मान को अंतर सारणी के मुख्य पद और मुख्य अंतर के पदों में अभिव्यक्त करने की जो के लिए जो फॉर्मूला काम में लिया गया है वो है आपके न्यूटन ग्रिगोरी फॉर्मूला। डायरेक्ट वो यहाँ से क्वेश्चन बनाएगा, आप, आप तो इसके अंदर घुस जाएंगे, वो यहाँ से क्वेश्चन बनाएगा कि, कि फलन के किसी मान को अंतर सारणी के मुख्य पद और मुख्य अंतर के पदों में अभिव्यक्त करने से संबंधित है या फॉर्मूला है तो न्यूटन ग्रिगोरी फॉर्मूला है, ध्यान रखना। और ये होता है F A plus N H equal to F A plus N C one, ध्यान से देखना, F A F A F A और F A, N C one या N C zero, N C one, N C two, इस तरीके से। और यहाँ आपके डेल्टा कहो इसको या Forward ऑपरेट करो तो डेल्टा जीरो या वन या टू या एन, तो ये इस तीन पैटर्न पे चलता है, ध्यान रखना। अगर इसको अपन एफ एक्स को इसके अंदर वाई एक्स कर लिखते अपन तो Y A plus N H equal to Y A plus N C one forward Y A plus N C two forward square Y A plus, इस तरीके से चलेगा। और यही आपका अग्रगामी अंतर सूत्र है जिसको एडवांसिंग Difference फॉर्मूला कहते हैं। ये आपके न्यूटन ग्रिगोरी फॉर्मूला है जिसको आपको खाली बस इतना सा स्टडी कर लेना है, सवाल की तरफ आपको ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं। देखिए इन तीनों ऑपरेटर के कुछ जो गुण है जो मैं ज़रूरी है इसलिए बताना चाहूँगा मैं। सबसे खास बात ध्यान रखना, ये Forward, Backward और ई, ये तीनों जो कांस्टेंट होता है सी के जो अचर होता है ना, सी के साथ क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन करते हैं, कम्यूटेटिविटी। बहुत खास बात है, सी के साथ कांस्टेंट के साथ ही ये क्रम विनिमय गुणधर्म का पालन करते हैं, आपको ये ध्यान रखना होगा। दूसरा इसका गुण है लीनियर प्रॉपर्टी, है ना, रैखिकता का गुण, यानी forward operator C one F plus C two G है तो ये दोनों के साथ में अलग-अलग अपन ऐसे ऑपरेटर कर सकते हैं, सी वन सी टू बार हो जाएगा। ये इसकी रैखिकता का गुण भी इसके अंदर पाया जाता है। तीसरा जो इसका गुणधर्म है वो घातांक नियम का पालन करना। देखिए इस पर पावर एम है और इस पर पावर एन है एफ एक्स, तो यहाँ पर इनकी पावर को प्लस कर दिया गया है। तो इस तरीके से इसमें Forward, अ, जो, अ, ऑपरेटर है या Backward ऑपरेटर है, इनके अंदर घातांक नियम का पालन भी होता है। इसके अलावा ये बंटन नियम का पालन भी करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी जो प्रॉपर्टीज़ थी मैंने आपको बता दी, इन प्रॉपर्टीज़ को आपको ठीक से याद रखना होगा।
अब देखिए इसके अंदर एक बहुत ही अगला जो टॉपिक है आपका सिलेबस का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है ये फैक्टोरियल फंक्शंस यानी कि क्रम गुणित फलन। प्रथम पद x तथा इससे कांस्टेंट अंतर h वाले n माइनस वन पदों के गुणनफल को क्रम गुणित फलन कहते हैं। For every n belongs to positive integer, यानी कि n यहाँ पर पॉजिटिव इंटीजर है और क्रम गुणित फलन को लिखा जाता है x पावर n, यानी पावर में जो n है उसको ब्रैकेट में लिखा जाता है। ये आपको ध्यान रखना होगा। जैसे आपके x पावर थ्री है तो और ये पावर को ब्रैकेट में लिखा है तो ये आपका क्रम गुणित फलन कहलाएगा। यानी x power n equal to x into x minus h into x minus two h इस तरीके चलता रहेगा। और फाइनली जो बनेगा हमारे जनरली इसके अंदर h इक्वल टू अपन अंतर एक लेंगे तो इससे हमारे ये x power n equal to factorial x upon factorial x minus n, ये आपका सबसे इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है। हम इसको याद रखेंगे क्योंकि इस फॉर्मूले पर बेस्ड आपका जो नेक्स्ट जो लेक्चर है बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है, वो पूरा का पूरा आपके इसी पर बेस्ड है और इस पर उसने क्वेश्चन पूछे हैं आरपीएससी में फर्स्ट ग्रेड के अंदर भी और सेकंड ग्रेड के अंदर भी। तो आपको इसको क्रम गुणित फलन को ठीक से समझ लेना होगा। अगर यहाँ पर x पावर माइनस एन है तो कुछ नहीं करना, इसको वन अपॉन करके और x plus n h whole power n कर देना है। ये आपका फैक्टोरियल फंक्शन है, क्रम गुणित फलन। आप इसको जरूर याद रखें और कुछ नहीं तो आप इसको जरूर याद रखें। इसको प्रेजेंट करने का जो तरीका है वो मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, क्योंकि इसका पूरा एप्लीकेशन है और उस पर क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए इसको मैंने पूरा अलग से ले लिया है ताकि आप उसका क्वेश्चन सही कर सको। ये आपका आज का लेक्चर पूरा हुआ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, अपने साथियों को भी शेयर करें, साथ ही CMPC YouTube channel को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये जो है कंटेंट मैंने आपके लिए बहुत ही पावरफुल बनाने की कोशिश की है ताकि आप एग्ज़ाम में कुछ अच्छा कर सकें और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। जो भी एग्ज़ाम फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दे रहे हैं उनको ये ज़रूर देखना चाहिए, उनके लिए बहुत काम की चीज़ है। आप अगर ये देखेंगे तो मुझे विश्वास है कि आप निश्चिंत हो जाएंगे और निश्चिंत होकर के आप एग्ज़ाम देने जाएंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। तो आप इसको अच्छी तरह से पढ़ें, समझें और अपने साथियों को भी बताएं। साथ ही Telegram channel जो CMPC है आप उसको भी ज्वाइन करें ताकि आपको सारी अपडेट्स टाइम टाइम पर मिलती रहे। नेक्स्ट लेक्चर तक अपन फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए आपका थैंक्स।